सब्सक्राइब किज़े कुक विद लुबना को और बेल आइकन को दबाईए ताकि मेरी कोई भी लेटेस वीडियो आपसे मिस्स नाइए अब आज हम मतन टिक्का बनाएंगे मैंने अपने चैनल पर दो तीन वराइटी चिकन टिक्का की शेयर करी हैं तो काफी दिनों से मेरे पास रिक्वेस्ट थी के मैं में बहुत ही डिलिशेस रेसिपी लेकर आईए हूं जरूर से इसको ट्राइक की जगा और यह हम देख लेते चाहि सब्यों इसके अलावा मैंने दो टेबल स्पून देही लिया हूए और एक टेबल स्पून अद्रक और लाजुन का पेस्ट लिया हुआ हूआ है और आपक्षाम मैं आपर नमक लिया है नमक हमें दो बार यूज करना है तो अबolen थोड़ा ही नमक लिया है एक टेबिल स्पून तेल लेंगे और एक टेबिल स्पून बटर लेंगे आप सिर्फ तेल कभी इस्तमाल कर सकते हैं एक कोईला लेंगे स्मोकी फ्लेवर के लिए एक टेबिल स्पून दही लेंगे एक टेबिल स्पून बेसन लेंगे जिसकों की भून कर रख लिया है और एक टेबिल स्पून नीबुक कर रस लेंगे ये कुछ पाउडर्ड मसाले हैं इसमें वन थर्ड टी स्पून हल्दी है हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर है एक टीस्पून कसूरी में थी है हाफ टीस्पून दोबारा से नमक है वन थर्ड टीस्पून गरा मसाला पौडर है और हाफ टीस्पून जीरा पौडर है एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च है जो की आप्शनल है और एक टी स्पून लाल मिर्ज का पाउडर है उपसे पहले हम एक प्रेशर को कर लेंगे और इसमें मटन को ट्रांसफर कर देंगे कोशिश करेगा आप जो मटन लें उसमें चरबी यानि की फैट कम हो अब हम इसमें दही डाल देंगे साथ में डालेंगे अद्रक और लेसुन का पेस्ट और नमक साथी में हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे वैसे पानी हमें यहाँ पर ज़्यादा इस्तमाल नहीं करना है मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप यानि की 50 अमिल के करेब पानी डाल रही हूँ क्योंकि जो मटन है यह अपना पानी खुदी छोड़ता है अब हम इसमें प्रेशर लगा देंगे और हाइ फलीम पर हम इसमें एक प्रेशराने का इंतेजार करेंगे एक प्रेशराने के बाद गैसी फलीम को लो कर देंगे और low flame पर 8-9 minute इसको cook करेंगे ध्यान रखना है इसको over cook नहीं करना है और अगर आप यहाँ पर mutton की जगा बीफ का इस्तमाल कर रहे हैं तो इसको गलने में कम से कम 20 minute का वक्त लगेगा यह pressure को हम naturally release करेंगे और हम चेक कर लेते हैं हमारा mutton गल गया लेकिन इसमें काफी पानी दिख रहा है तो हम गैस की flame को high करके इसका सारा पानी dry कर लेंगे तो यह देखिए थोड़ी दिर में इसका सारा पानी जो है वो dry हो जाएगा अब हम गैस की flame को बंद कर देंगे और हम अपने mutton को थोड़ा सा थंड़ा कर लेंगे उसके बाद हम इसके अंदर बागी की spices अट करेंगे तो अब हमारा mutton थोड़ा थंड़ा हो गया है हम बागी की तैयारी कर लेते हैं अब हम एक बड़ा बोल लेंगे और उसके अंदर दही डाल देंगे साथ में हम इसमें भुनावा यानि की roast की अवा बेसन डाल देंगे निवू कर रस डाल देंगे और जितने भी हमने powder मसाले लिए वे हैं वो हम इसके अंदर डाल देंगे अच्छे से इसको मिला देंगे तो आप देख रहे हैं ये mixture थोड़ा सा ड्राय है तो यहां पर हम इसमें एक टेबिल स्पून के पानी डाल देंगे पानी जादा मट डालेगा बस एक ही टेबिल स्पून डालेंगे यह देखिए आप देख रहे हमारा mixture तयार हो गया है अब हम इसके अंदर अपना cook किया हुआ यानि की पकावा मटन डाल देंगे आप देख रहे हैं मटन के पीसे पकने के बाद श्रिंक हो गया है तो इसके साइज जो है तादा छोटा मत लीज़ेगा और इन मसालों को हम हाथों की मदद से मटन में बहुत अच्छे से मिला देंगे मसाला अच्छे से कोट कर देंगे हर पीस पर देखिए मसाला मटन के हर पीस पर बहुत अच्छे से कोट हो गया है अब हम इसको fry करेंगे अब हम एक पैन में तेल गरम करेंगे और तेल के गरम होती हम इसमें बटर डाल देंगे और बटर के melt होने से पहले हम इसमें मटन के pieces drop कर देंगे वरना हमारा butter जो है वो जल सकता है और gas की flame को low to medium कर देंगे हाई heat पर हमारे मटन के pieces जो हैं बहुत जल्दी डार्क होने लगेंगे वरना एक मिनट के बाद हम इसकी साइट चेंज करेंगे वो एक मिनट हो गया है अब हम इसकी साइट को चेंज कर देंगे और इसको हम 3-4 मिनट low to medium flame पर इसी तरह से साइट को चेंज करकर फ्राई कर लेंगे एसी कोई खास कोकिंग दो हम यहां करनी नहीं है क्योंकि हमारा मटन जो है अल्रेडी पका हुआ है बस हमें इसको फ्राई कर लेना है यह देखिए मैंने 3-4 मिनट इसको फ्राई कर लिया अब हम इसको स्मोकी फ्लेवर देंगे इसके लिए हम इसके बीच में कोई भी स्टील की कटोरी या फिर फॉयल रख देंगे और फिर हम इसमें एक जलावा कोईला रख देंगे इसको स्मोकी फ्लेवर देने के लिए और उपर से एक टेबल स्पून के करीब तेल डाल देंगे और इसको फॉरण एकलिट से ढख देंगे और 3-4 मिट इसको ऐसे ही ढखे रहने देंगे तो करीब 3 मिट हो गए अब हम इसमें से कोईला और ये फॉल निकाल देंगे और इसको सर्फ करेंगे और यह लिजे हमारा बहुती मज़े का और बहुती मज़े का और बहुती लजी स्नाक बनकर तयार है तो जरूर से इस डिफरेंट रेसिपी को ट्राइ कीज़े बहुती अच्छी बनती है बहुती डिलिशस बनती है आम शूर आपको पसंद आएगी और बहुत पसंद आएगी और रेसिपी अची लगी है तो लाइक कीज़े और इसको फैमली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीज़े और मेरे चैनल को वन टाइम सब्स्राइब कीज़े थैंक यू